कभी सोचा है आपका debit card expire क्यों होता है, online payment करते समें CBQ क्यों डालना पड़ता है हर card पर ये काली पट्टी, ये chip, ये wifi का signal क्यों होता है ये black पट्टी एक magnetic strip है जिसमें काफी सावी information stored रहती है जब भी आप ATM या PUS machine में अपना card swipe करते हैं information को use करते हैं आपके bank से transaction किया जाता है लेकिन magnetic strips को hacker clone करके duplicate cards बना सकते हैं इस समस्या को दूर करने के लिए लाया गया EMB chip, European Mastercard, Visa chip इस chip से card काफी जाधा secure हो गये हैं और इस technology का use करते हैं अब RFID के थूप contactless payment भी किया जा सकते हैं अगर आपके card पर इस तरह का Wi-Fi का signal बनावा इसका मतलब आपके card से contactless payment enabled है जनरली debit card या credit card में 5-6 year की expiry date रहती है ऐसा इसलिए set किया गया क्योंकि 5-6 साल में magnetic chip won out हो जाती थी और अब बात करते हैं CVV की regulation companies को ये mandate करता है कि वह किसी भी card का CVV अपने पास store नहीं कर सकते इसलिए आप Uber या Amazon जैसी वेबसाइट पर अपना card number तो store कर पाएंगे लेकिन हर बार online payment करते समय बाद का CVV जरूर मागेगा इससे फायदा ही है कि अगर मान लीजिए Uber या Amazon की वेबसाइट हो जाती है तो आपका card number जरूर hackers के पास चला जाएगा लेकिन CVV के बिना आपका transaction नहीं कर पाएंगे इसके अलाबा कुछ cards के back में आपको hologram और एक QR code भी देखेगा अब आप मुझे comments में बताएंगे इन दोनों का क्या मतलब है